नमस्कार, मैं हूं सन्नी सारद और आप देख रहे हैं The Followup. इस वक्त रात के करीब साढ़े दस बजे लाइव हम इसलिए जुड़े हैं क्योंकि jharkhand की राजनीति से इस वक्त एक बड़ी खबर है। बड़ी खबर ये है कि आज से जो jharkhand vidhansabha का शीतकालीन सत्र शुरू हुआ है, आज मुख्यमंत्री आवास पर यूपीए विधायक दल की बैठक थी। यूपीए यानी कि jharkhand मुक्ति मोर्चा, राजद और कांग्रेस गठबंधन की जो सरकार है, उन तमाम विधायकों की बैठक मुख्यमंत्री आवास पर थी। और खास बात और बड़ी खबर यही है कि इस बैठक में कांग्रेस के एक भी विधायक शामिल नहीं हुए हैं। तो आ, माना जा सकता है कि आखिर ये कितनी बड़ी खबर है और क्यों कांग्रेस के विधायक वहां शामिल नहीं हुए। और jharkhand मुक्ति मोर्चा के जो विधायक उस बैठक से शामिल होकर निकले वे क्या बोले, और इस बैठक में जबकि राजद के विधायक वो शामिल हुए, सिर्फ कांग्रेस के विधायक शामिल नहीं हुए। तमाम बातों पर जानकारी लेंगे। हमारे साथ हमारे सहयोगी संजय हैं और थोड़ी ही देर में पांडे जी भी जुड़ेंगे। संजय, आज यूपीए विधायक दल की बैठक थी और उसमें कांग्रेस के एक भी विधायक शामिल नहीं हुए, जो खबर आ रही है निकलकर सामने, क्या वजह रही?
देखिए, बहुत बड़ी खबर है और बिल्कुल पक्की खबर है, क्योंकि जब भी आपको पता है कि जैसे ही विधानसभा में, में, विधानसभा का सत्र चलता है तो अलग अलग पार्टियों का पहले एक बैठक होती है विधायक दल की, और उसके बाद जो है यूपीए में अपनी बैठक करती है और विपक्ष में जो सहयोगी पार्टियों का जो अपना, जैसे अगर एनडीए की बात करें तो यहाँ पे बीजेपी और आजसू अपने विधायकों के साथ बैठक करती है। लेकिन सबसे जो बड़ी खबर निकल के आ रही है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने यूपीए की बैठक आज मुख्यमंत्री आवास में बुलाई थी, लेकिन दूसरी सबसे बड़ी सहयोगी पार्टी कांग्रेस, जो कि इस सरकार को चलाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही है, उसके कोई भी विधायक मुख्यमंत्री के बुलावे पर नहीं गए, और जिससे यह स्पष्ट है कि कांग्रेस के विधायक नाराज हैं। हालांकि लगातार हम लोग यह को संपर्क साधने की कोशिश कर रहे हैं कांग्रेसी विधायकों से, कांग्रेस के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं उनसे भी, लेकिन वो कुछ स्पष्ट तौर पे नहीं कहना चाह रहे हैं। सूत्रों के एक नाम नहीं लेने के शर्त पे जो है पार्टी के एक बड़े नेता ने कहा, जो कि जिम्मेवार पद पे भी हैं, उन्होंने कहा कि देखिए जिस तरीके से हेमंत सोरेन की कार्यप्रणाली है और पिछले दो वर्षों से जिस तरीके से लगातार जिन मुद्दों को आधार बना करके हम लोग सत्ता में आए, लेकिन किसी भी तरीके का काम जो है नहीं हो पा रहा है और सरकार भी नहीं सुन रही है। जब कांग्रेस पार्टी सरकार से सवाल करती भी है, लोग जाकर के मुख्यमंत्री से मिलकर के अपनी बातें भी रखते हैं, खास करके अगर बातचीत करेंगे तो ये जो सत्ताईस प्रतिशत ओबीसी का जो आरक्षण का जो मुद्दा है, भाषा में जो मैथिली, भोजपुरी, अंगिका को लेकर के जो इन लोगों का अपनी मांग है, इन सब चीज़ों को लेकर के, और सबसे बड़ी जो बात है वो रोजगार का मसला है, जिसको लेकर के आप लगातार आप देख रहे हैं कि सड़क पर युवा जो है लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, सरकार की किरकिरी हो रही है इन सब चीज़ों को लेकर के। और नया जो ताज़ा मामला आया जेपीएससी को लेकर के, जेपीएससी ने जब अब यह मान लिया है कि ओएमआर सीट में संतावन जो अभ्यर्थियों का ओ एम आर सीट को जेपीएससी ने एक्सेप्ट भी किया कि उनका नहीं मिल रहा है, जिसके वजह से उनका रिजल्ट जो पहले निकाला गया था उसमें भी, हाँ उनचास, उनचास माफ़ कीजिएगा, उनचास, उनचास नहीं मिल रहा था, उनचास वापस कर लिया गया।
उनचास उनचास संतावन का नहीं मिल रहा था और उनचास को पास कर दिया, फिर फेल किया गया। हाँ।
तो इस तरीके का जो कार्यप्रणाली है उससे नाराज कांग्रेस पार्टी के विधायक हैं और कांग्रेस पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं खास करके वो इन विधायकों पे लगातार यह दबाव बना रहे थे कि जिन मुद्दों और जिन वायदों को लेकर के हम लोग सरकार में आए हैं उस पे जो है सरकार ये काम करती हुई नहीं दिख रही है। ऐसे में एक दबाव बनाने की कोशिश कांग्रेस के विधायकों की तरफ से आप इसको इस तरीके का कार्यक्रम से बहिष्कार जो किया गया है उससे आप यही समझ सकते हैं। लेकिन ये ये छोटी खबर नहीं है और यही वजह है कि हम लोग जो है The Followup के दर्शकों के लिए अभी लाइव आए हैं, क्योंकि तीन पार्टियों का मिला करके जो है हेमंत सोरेन की सरकार चल रही है। हेमंत सोरेन की पार्टी यूपीए गठबंधन में सबसे बड़ी पार्टी है jharkhand में, लेकिन दूसरे नंबर पे आज के डेट में अगर बंधु तिर्की और प्रदीप यादव को जोड़ लिया जाए तो 18 विधायक हैं कांग्रेस के सनी। और ऐसे में आप समझ सकते हैं कि सरकार में कांग्रेस का कितना महत्वपूर्ण रोल है, कितनी महत्वपूर्ण भूमिका है। और अगर 18 विधायकों वाली पार्टी जो कि हेमंत सोरेन की सरकार को समर्थन दे रही है, जिसके बजू जिसके बदौलत सरकार चल रही है, अगर वो लोग मुख्यमंत्री के बुलावे पर यूपीए की बैठक में नहीं शामिल होते हैं तो ये बहुत बड़ी खबर है और चिंता करने वाली बात है कि, और ऐसे समय में खास करके जब शीतकालीन सत्र चल रहा हो, ऐसे ही जेपीएससी और नौकरी और इन तमाम मुद्दों पर विपक्ष जो है बीजेपी लगातार सरकार को घेर रही है। और जब कल से फिर से शीतकालीन सत्र जो शुरू हुआ है, जब सदन चलेगा तो वहाँ भी आप देखिएगा कि इस तरीके की चीज़ें जो है आपको देखने को मिलेंगी।
अच्छा, आपसे बात करेंगे, अभी पांडे जी भी हमारे साथ जुड़ गए हैं।
हालांकि
पांडे जी, क्या लगता है कि जो कांग्रेस के विधायक नहीं गए, नाराजगी की वजह क्या है? संजय बता रहे हैं कि सरकार काम नहीं कर रही है, रोजगार का मुद्दा था, जेपीएससी का मुद्दा था। आपसे किसी विधायक की बातचीत हो पाई इधर?
हाँ, कई लोगों से बात हुई, आलमगीर साहब से, अनूप जी से, बाकी और जो, हाँ देखिए, नाराजगी की बात तो वो कैमरे पे बात नहीं करेंगे, लेकिन वो स्पष्ट है।
अच्छा, बातचीत हुई। हाँ।
आप आलमगीर साहब के बयान को ध्यान में दीजिए, बिना कुछ पूछे उन्होंने क्या कहा कि कल जैसे विधायक जाते हैं विधानसभा का सत्र, वैसे जाएंगे हमारे विधायक भी।
हम्म ये अभी अभी कहा उन्होंने।
अरे किसी, हाँ, जब किसी पत्रकार ने सवाल ही नहीं किया कि विधानसभा में क्या आपके विधायक जाएंगे कि नहीं जाएंगे, तो ये स्वाभाविक है, मतलब नाराजगी उस लेवल तक है।
हम्म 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 मतलब ये सोच रहे हैं कि सरकार से समर्थन वापस लेंगे क्या?
नहीं, उनका बिना पूछे अगर ये जवाब है
प्रेशर पॉलिटिक्स
हाँ।
तो यूं कह लीजिए कि ये एक प्रेशर पॉलिटिक्स है। कांग्रेस ने अपना स्टैंड क्लियर कर दिया।
हम्म
आप कुछ हाल के दिनों में जो घटना घटी है उस पर अगर आप ध्यान दीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा। कांग्रेस के विधायक हर जगह ये खुलेआम कह रहे थे कि जेएमएम के कार्यकर्ता हमारे क्षेत्र में भी हावी हो गए हैं, उनकी प्रशासन सुनती है, उनका काम होता है, हमारे विधायक हमारे कार्यकर्ताओं का काम नहीं होता है।
हम्म हम्म
एक जेपीएससी के मुद्दे पर कांग्रेस के कई विधायकों का स्टैंड है कि जो करना है क्लियर कीजिए, लेकिन जो नाराज हैं उनको ये इग्नोर करके हम नहीं कर सकते। मतलब अगर हम कोई काम भी कर रहे हैं और उनको जब ये ना हो। दूस-, तीसरी बात आपको याद होगा, अंगिका, मगही, भोजपुरी और ये सब बात को लेकर कई बार कांग्रेसी विधायकों ने अपनी बात को रख दी है। इसके अलावा कई जो प्रशासनिक अधिकारी है, चाहे वो बड़े पद पर हो या मतलब ब्लॉक लेवल से लेके, उतनी अहमियत कांग्रेस के विधायकों को नहीं मिल रहा। तो ये सारी नाराजगी की वजह है। कल के बैठक में वाकई में कम विधायक पहुंचे, लेकिन ऐसा नहीं था कि मुख्यमंत्री के बुलावे की बैठक और यूपीए की बैठक में नहीं जाते, पर वो एक दिखाना था कि हम प्रेशर पॉलिटिक्स
मतलब कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि जो ये सरकार गिराने की साजिश का जो मामला था, इससे पहले जो नाराजगी थी खास करके महिला विधायकों में कांग्रेस की, वो मामला फिर से अब उठ रहा है और इसमें अब पूरा कांग्रेस के जितने विधायक हैं, संजय आपसे जानना चाहेंगे, वो एकजुट हो चुके हैं। दूसरा एक सवाल ये भी, अगर सरकार कुछ नहीं कर रही है तो ये पूरा नाकामी का ठीकरा सिर्फ जेएमएम पर क्यों फूटे? ऐसा नहीं लगता कि कांग्रेस अपना पल्ला झाड़ना चाहती है और जनता को बताना चाहती है हम भाई करना चाह रहे थे लेकिन हमको करने नहीं दिया गया, क्योंकि मंत्री तो उनके भी तीन हैं।
नहीं देखिए, ठीकरा फूटने वाली जो बात है, जो कैप्टन रहेगा सवाल उसी से पूछा जाएगा। मुख्यमंत्री की जो जिम्मेवारी है वो हेमंत सोरेन के जिम्मे है।
इधर
हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री हैं और यूपीए को वो वही लीड कर रहे हैं jharkhand में। तो ऐसे में अगर कुछ भी सवाल कांग्रेसी विधायकों के मन में है तो वो किन से पूछेंगे? और वो लगातार, उनके विधायक लगातार अलग अलग मुद्दों पर मिल रहे थे, हम लोग लगातार एक खबर भी कर रहे थे। और, और यही वजह है कि जब उनको उनके सवाल का समाधान नहीं मिल पा रहा है तो वो लोग अब एक तरीके से प्रेशर पॉलिटिक्स कर रहे हैं। जहां तक बात रही सरकार गिराने को लेकर के या फिर सरकार से समर्थन वापस लेने को लेकर के, तो इस तरीके की कोई बातचीत अभी नहीं होने वाली है, जैसा कि मुझे लगता है। ये एक पूरे तरीके से जो है बाबा जिस तरीके से ये बोल रहे हैं कि चार पांच मुद्दे जो कि जनहित से जुड़ा हुआ है उसको आधार बना करके, जैसे कि जेपीएससी हो गया, नियुक्ति का मसला हो गया, या फिर भाषा का जो विवाद है वो सब हो गया, ये सब सामने है फ्रंट फुट में लड़ाई लड़ने के लिए।
और किस कोई भी
तो इसका असर सदन के सदन के अंदर भी दिखेगा क्या?
लेकिन अंदर नहीं नहीं बिल्कुल बीजेपी तो भुनाएगी ही, बीजेपी बिल्कुल भुनाएगी।
लगता है कि जेएम
जो विपक्ष को अगर आप मौका देंगे तो भुनाएगी ही। लेकिन मैं बातें बोल रहा हूं कि ये जो तीन चार पांच मुद्दे जो है, ये रोजगार का हो, जेपीएससी का हो, या फिर भाषा को लेकर के हो, या सत्ताईस फीसदी आरक्षण का लेकर के हो, ये फ्रंट फुट से जो है सामने दिखाने वाली लड़ाई है।
आरक्षण का हो,
अंदर की जो लड़ाई है वो बाबा ने जो कहा कि राज्य भर के कार्यकर्ता जो है लगातार इसलिए नाखुश हैं क्योंकि उनको लगता है कि भाई सरकार तो हमारी भी है, हमारे अठारह विधायक हैं, लेकिन हमारी काम हमारा काम जो है नहीं हो पा रहा है। किसी भी ब्लॉक स्तर तक जो है वो जेएमएम के कार्यकर्ता ज़्यादा हावी हैं। वजह क्या है? वजह यह है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन जो है वो लीड कर रहे हैं, उनके कार्यकर्ता ज़्यादा प्रभावित तरीके से अपनी बातों को रख पा रहे हैं और ज़्यादा प्रभावी तरीके से अपने काम को करा भी पा रहे हैं। तो अब जो ये दबाव कार्यकर्ताओं का है वो कांग्रेस पार्टी के विधायक समझ रहे हैं और यही वजह है कि आज एक तरीके से इसको प्रेशर पॉलिटिक्स ही देखा जाए। और जहां तक बात है कि आज भी विधायक दल की बैठक थी कांग्रेस की, तो इसको आप एक बहाना मान करके समझिए, क्योंकि कल ही अनूप सिंह के <coughs> आवास पर जो है बैठक हो चुकी है।
बैठक हो चुकी, हम्म, अखबार में खबर होती है
आज अखबारों में आप जो भी दर्शक देख रहे हैं उनको अगर कांग्रेस पार्टी का कोई विधायक का बाइट अगर वो सुनते हैं, किसी का इंटरव्यू सुनते हैं कि नहीं भाई हमने तो अपनी पार्टी विधायक दल पार्टी का विधायक दल का बैठक बुला रखा था इसलिए नहीं जा पाया, तो उनको वो खुद पढ़ लेंगे अखबारों में। आज का जो गुरुवार को जो अखबार निकला है उसमें स्पष्ट है कि बुधवार शाम जयमंगल सिंह जो कि अनूप सिंह के नाम से भी जाने जाते हैं, उनके आवास पर बैठक हुई, वहां पे कांग्रेस विधायक दल की बैठक हुई।
उनके आवास पर बैठक।
आज मुख्य हाँ
अच्छा, एक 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 सवाल, अभी जो बैठक हुई, जैसे जो विधायक खास करके जेएमएम के बैठक से निकले, क्योंकि कांग्रेस के विधायक आपने बताया कि फोन नहीं उठा रहे हैं, जेएमएम के विधायक निकलकर क्या बोले? क्या ये यूपीए विधायक दल की बैठक थी या कई लोग बोल रहे हैं कि ये जेएमएम की बैठक थी?
देखिए, मुख्य सचेतक है नलिन सोरेन, उन्होंने एक्सेप्ट किया कि ये यूपीए की बैठक थी।
हाँ। हाँ।
हालांकि जगरनाथ महतो जो कि मंत्री भी हैं हेमंत सोरेन के मंत्रिमंडल में, उन्होंने यह कहा कि ये यूपीए विधायक दल की बैठक ही नहीं थी, ये जेएमएम का बैठक था।
इधर हम्म। हाँ।
ये बिल्कुल हास्यास्पद है। आप बचने के लिए मीडिया को आप या फिर पब्लिक को जो है आप गलत संदेश नहीं दे सकते हैं। जेएमएम का बैठक था तो फिर सत्यानंद भोक्ता क्या कर रहे थे वहां पे? हेमंत सोरेन के मंत्रिमंडल में वो मंत्री हैं, जेएमएम के इकलौते विधायक हैं।
राजद।
जेएमएम की बैठक में राजद के विधायक वहां पर जाकर के शामिल हो रहे हैं और जेएमएम के यूपीए की चूंकि बैठक थी, बुलाया गया था, कांग्रेसियों को भी बुलाया गया था, राजद के भी, राजद को भी आमंत्रित किया गया था। अब जबकि कांग्रेस के विधायक लोग वहां नहीं शामिल हुए, चाहे वो दबाव बनाने को लेकर के हो या फिर अपना काम सुना नहीं जा रहा है इसलिए हो, चाहे कोई भी बहाना हो, खबर तो स्पष्ट है ना कि कांग्रेस का कोई भी विधायक जो है हेमंत सोरेन के सरकार को जो समर्थन दे रहा है, जो पार्टी समर्थन दे रही है, जिसके जिन विधायकों के बूते पे हेमंत सोरेन की सरकार चल रही है, उसका कोई भी विधायक नहीं पहुंचा है और आप इसको हल्के में तो लिया नहीं जा सकता है।
हम्म।
ये तो बहुत बड़ी खबर है ना कि मुख्यमंत्री जो है वो बुला रहे हैं कि भाई आओ हम लोग मिलकर के बैठक करेंगे और उसमें तय करेंगे कि विपक्ष के सवालों का कैसे हम लोग जवाब देंगे।
हम्म।
जब भी सत्र बुलाया जाता है विधानसभा का तो ये एक तरीके से आप समझिए कि औपचारिक बैठक होती ही है।
हम्म।
सभी पार्टी अपने अपने स्तर पर पहले अपने पार्टी विधायकों के साथ बैठती है, उसके बाद यूपीए अपनी बैठक करती है, एनडीए अपनी बैठक करती है। अब एक बहाना अगर आप बनाते भी हैं, मीडिया को अगर आप सोचते हैं कि मीडिया के लोगों को कुछ भी बोल देंगे और वही चल जाएगा, तो वो तो संभव नहीं है। हम लोग तो थोड़ी बहुत समझ रखते हैं, पॉलिटिकल खबरों को लगातार हम लोग कवर करते रहे। और देखिए खबर स्पष्ट ही है, अब पब्लिक भी समझती है, पब्लिक को आप लाख बोलिए, अगर सपोज कि हेमंत सोरेन का एक इंटरव्यू आया, अभी एक बयान आया, चूंकि सोशल मीडिया का ज़माना है, वो घर में भी बैठ करके एक जारी करते हैं वीडियो, अगर वह भी खुद यह बोलेंगे कि नहीं कांग्रेस के विधायक अपने अपनी बैठक कर रहे थे अलग से, तो क्या पब्लिक यह मानेगी? तब जबकि उन्होंने कांग्रेस के विधायकों को अपने यहाँ बुलाया था कि भाई कैसे आगे की रणनीति बनाई जाएगी।
नहीं नहीं, इस पे कोई डिनाई नहीं कर रहा है और ये कोई अचानक से ऐसा नहीं कि आज सुबह मुख्यमंत्री ने कहा कि बैठक है।
इधर आ जाइए थोड़ा।
ये बैठक पत्रकारों को जब पता है आज से पाँच दिन पहले कि 16 तारीख को बैठक होनी है मुख्यमंत्री के आवास पे यूपीए के सारे विधायकों का, तो ये पहले से नहीं, मतलब ऐसा नहीं था कि अभी जाके प्री तय किया गया कि आप बैठक में शामिल होइए। ये एक तरह से पहले कल अनूप जी के यहाँ बैठक हुई, उसके बाद वो कहा गया कि वहाँ पे कम विधायक पहुंचे, आज बैठक हुआ। अगर हम चाहते भी तो पहले भी समय कर सकते थे, बैठक का ड्यूरेशन कम भी कर सकते थे।
अच्छा बाबा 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 एक सेकेंड।
और ए और एक बात, जब अगर आलमगीर साहब कह रहे हैं कि कल की बैठक की बात अधूरी रह गई थी, तो क्या विधायकों को नींद आ रहा था? अगर बैठक आठ बजे तक चली, नौ बजे तक भी चल सकती थी, रात के दस, ग्यारह, बारह, एक बजे तक भी। आप देखें राजनीति में
और बाबा बाबा
हाँ
हमेशा दो,
बाबा बाबा बाबा
हाँ क्या क्या बोल रहे हैं?
हाँ
आज जो है चूंकि आज सत्र का पहला दिन था
हाँ
थोड़ा सा इधर
तो सभी को जो कि पॉलिटिकल एक्टिव रहते हैं उनको पता है कि पहले दिन का जो सत्र होता है वो महज औपचारिकता मात्र है, शोक संतापना पढ़ा जाता है और उसके बाद जो है वो कल गुरु शुक्रवार तक के लिए स्थगित कर दिया गया।
हाँ, वो औपचारिकता मात्र है। देखिए आम दर्शक को चूंकि,
दोपहर में भी बैठा जा सकता था, कांग्रेस के विधायक दोपहर में भी बैठ सकते थे अगर उनकी बातें पूरी नहीं हो पाई थी कल की बैठक में, किस किस चीज़ों को लेकर के उनको मुख्यमंत्री से मिलना था, अगर वो यह तय नहीं कर पाए थे तो वो दोपहर में बैठ लेते, क्योंकि उनकी तो प्रायोरिटी क्या होनी चाहिए कि भाई मुख्यमंत्री ने बुलाया है।
हम्म।
अगर उनकी नाराजगी नाराजगी का लेवल देखिए, नाराजगी वो जाहिर कर सकते थे मुख्यमंत्री के पास जा करके भी, मुख्यमंत्री के साथ बैठ करके भी वो नाराजगी जाहिर कर सकते थे, लेकिन आप समझिए कि आप समझिए कि किस
और कल वो होगा।
अच्छा कल कल विधानसभा के अंदर भी ये दिखेगा और
लेवल पर नाराजगी है।
हाँ, आलमगीर साहब को अधिकृत किया गया है, चूंकि वो विधायक दल के नेता हैं, वो जाकर मुख्यमंत्री को अपनी बात विधायकों के भावनाओं से अवगत कराएंगे।
मुख्यमंत्री से मिलकर अपनी नाराजगी जताएंगे। हाँ।
देखिए बाबा बाबा देखिए हाँ, ये जो सारी बातें हैं, आलमगीर आलम को अधिकृत किया गया है पहले भी, कई बार अधिकृत किया गया, लेकिन अब जो घर की बात है, जो
लेकिन हाँ, एक्शन नहीं लिया गया।
हम्म वो बाहर आ गई है।
बोला जाता है ना कि घर की बात जो है बाहर में आ गया, आप देखिए कि ये जो तीन दलों की दलों का जो गठबंधन है वो उसकी बात अब खुले तौर पर बाहर आ चुका है कि इन दोनों तीनों पार्टियों में जो है आपस में जो है एक तरीके से ये नहीं सामंजस्य नहीं बैठ पा रहा है।
हाँ।
अब तो बाहर बात आ गई है ना, अब जब कांग्रेस के विधायक आपके पास गए ही नहीं हैं, नाराजगी तो बाबा ऐसे भी जाहिर किया जा सकता था ना, हेमंत सोरेन बुलाए थे, वहां पे कांग्रेस के विधायक जाते, अपनी बात रखते कि भाई हम लोग का कुछ काम नहीं हो पा रहा है, हमारा जो एजेंडा है उस
अपनी बात रखते हैं।
ये अभी तक कांग्रेस के तमाम विधायकों ने जो नाराजगी जाहिर की वो सिर्फ हेमंत सोरेन को बताया।
पर सरकार काम नहीं कर रही है।
इस बार जो नाराजगी जाहिर की गई है उसको पब्लिक को बताया गया है। इसका डिफरेंस समझिए। वो जानते थे कि बाकायदा अगर हम नहीं शामिल होंगे तो मीडिया वाले इस प्रश्न को पूछेंगे और कल यही मुद्दा रहेगा विधानसभा में सारे पत्रकारों को कहा कि आप क्यों नहीं गए। और आज जो भी पत्रकार आज आलमगीर साहब से या जो उस बैठक में वहाँ पे कार्यकारी अध्यक्ष बंधु तिर्की थे, प्रदेश अध्यक्ष ये राजेश ठाकुर थे, उन्होंने सीधा कहा कि हाँ हमारी पहले जो बात हुई थी उस पर कोई स्टैंड क्लियर नहीं हुआ या बातें नहीं आई, जो भी मुद्दे उठे हैं। लेकिन पत्रकारों को अगर पूछा जाएगा तो कोई ये नहीं कहेगा कि सरकार से नाराजगी है। वो यही मुद्दा जैसे आप बोले ओबीसी का आरक्षण पर तीस प्रतिशत जो गैर अनुसूचित जिले हैं उसका वैकेंसी का क्या हुआ, टेट पास वालों का क्या हुआ, इस तरीके से जो मुद्दे कांग्रेस गिनाते आ रही है वो अपना गिना देगी। लेकिन उनके मेन जो अंदर की दुख और पीड़ा जो है कांग्रेसी विधायकों का, वो ये है कि क्षेत्र में हमारे अधिकारी नहीं सुन रहे और काम नहीं हो रहा है। इसका एक और उदाहरण, अभी जन जागरण अभियान चलाया गया जब कांग्रेस के तरफ से, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष हर जिले में गए, वहां उनकी मुलाकात किससे हुई?
कांग्रेस के तरफ से।
सारे जिला अध्यक्षों से। सारे जिला अध्यक्षों ने फीडबैक दिया। इस विधायक दल के बैठक के पहले भी फीडबैक लिया गया था सारे का। सबने जिला अध्यक्षों ने एक स्वर में यही कहा है कि काम नहीं हो रहा है जी, इस सरकार में काम नहीं हो रहा है। तो जब प्रदेश अध्यक्ष तक ये बात पहुंच रही है कि काम नहीं हो रहा है, तो कौन सी काम है वैसी जो नहीं हो रही है? क्या कांग्रेस के जहां विधायक है वहां साड़ी धोती लुंगी नहीं पहुंच रहा है? जो कांग्रेस के विधायक है वहां फुटबॉल का मैच का आयोजन नहीं हो रहा है? कौन सा ऐसा काम है? तो वो यही काम है कि जब एक कांग्रेस का कार्यकर्ता किसी काम को लेकर बीडीओ के पास जाता है, सीओ के पास जाता है, डीसी के पास जाता है, तो उसको तरजीह नहीं मिलती है। वहीं अगर जेएमएम का एक कार्यकर्ता जाता है तो उसको पूरी तरजीह मिलती है। तो उस जगह पर जितने भी कांग्रेस के विधायक हैं वो प्रदेश अध्यक्ष को बताते हैं कि हमने प्रयास किया नहीं हुआ, हम क्या करें, अधिकारी हमारी सुन नहीं रहे हैं। ये नाराजगी है, ये पर्दे के पीछे की नाराजगी है।
बिल्कुल, आज जब झरिया विधायक पूर्णिमा नीरज सिंह से भी हमारी बात हो रही थी तो उन्होंने कहा था कि दो साल हो गया, अब काम होना चाहिए, अब कोरोना का बहाना भी नहीं चलेगा। तो संजय, मेरा सवाल यही है कि ranchi का टेम्परेचर बहुत कम है और ठंड में हम लोग राजनीति गर्म करने की बात कर रहे हैं, तो इस गर्माहट का कोई फ़ायदा होगा या फिर ये जेएमएम और कांग्रेस की अपनी राजनीति चलती रहेगी और जो फ़ायदा जिसको होना है उसको कुछ नहीं होगा? क्या जेपीएससी के मसले पर कुछ होगा, क्या नियुक्ति के मसले पर कुछ होगा ऐसा करने से कि हम यूपीए की बैठक में नहीं गए?
देखिए, आप जो पूछ रहे हैं जेपीएससी का मसला हो या फिर नियुक्ति का मसला हो, कांग्रेस के विधायक भले ही उनका कल का स्टैंड क्या होगा, आगे से जा कर के क्या करेंगे, उनकी आपस में बैठ करके क्या बातचीत होगी, जहां तक गवर्नमेंट इन मुद्दों पे क्या रुख अपनाएगी आगे आने वाले दिनों में, वो उसको उसका दबाव बनाने के लिए जनता खुद जो है वो तैयार है। और आप देख रहे हैं कि लगातार आप कवरेज भी करते रहे हैं, छात्र खुद जो है कांग्रेस की जो है नाराज़गी है और कांग्रेस जिस तरीके से आज स्टैंड ली है तो उसके पीछे एक जनाधार भी है। उसको लग रहा है कि अगर हम जो इस तरीके का स्टैंड लेंगे तो वो युवा जो सड़क पे।
इस ठंड में भी जो है रात में सिकुड़ करके वहाँ पे आंदोलन अपना जारी रख रहा है।
मोराबादी का हम्म।
वो लोग जो नियुक्ति की आस में बैठे हुए हैं, वो लोग जिनसे वादा किया गया था कि 27 प्रतिशत ओबीसी आरक्षण पहले ही कैबिनेट में दे दिया जाएगा, वो लोग हमारे साथ आएंगे इन मुद्दों पे, खास करके भाषा को लेकर के।
हम्म। हम्म।
तो ये सब तो एक आधार है ही।
हम्म। हम्म।
लेकिन जहां तक अगर बात आपने जो सवाल किया कि क्या हेमंत सोरेन इन मुद्दों पे अब मतलब आएंगे, अपना काम करना शुरू करेंगे, चूंकि अब कोरोना का बहाना आप कितना दिन तक आप करेंगे,
ये हम लोग नहीं बोल रहे हैं, ये कांग्रेस के ही विधायक बोल रहे हैं। हाँ,
बिल्कुल कांग्रेस के विधायक जो बोल रहे हैं, तो अब हेमंत सोरेन, अब उनको ये भांप लेना चाहिए कि ना केवल कांग्रेस के विधायक नाराज हैं, बल्कि उनकी नाराजगी का लेवल इस कदर बढ़ गया है कि वो अब खुले तौर पे सामने आना शुरू कर दिए हैं। पहले तो आपके कमरे में जा करके आपसे मीटिंग करके लोग अपनी मांगों को रख रहे थे, मीडिया में बाइट दे रहे थे, फिर आपके पास जा करके बोल दे रहे थे कि मीडिया हाँ हाँ गलत चला दिया, मीडिया का दबाव था।
गलत चला दिया।
अब तो हेमंत सोरेन को आज ये समझ में आ गया होगा कि कांग्रेस के विधायक जिन सवालों को लेकर के हमारे पास आ रहे थे उस पर अब काम करना होगा, चाहे वो नियुक्ति का मसला है, चाहे जेपीएससी का मसला है, जो लगातार हम लोग सवाल उठाते भी रहे हैं।
हम्म।
तो इन मसलों पे बिल्कुल सरकार को अब काम करना चाहिए, चूंकि दो साल हो गया है, ऐसे में आप टालते नहीं रह सकते हैं।
हम्म।
आप नियुक्ति वर्ष बोलेंगे, फिर बोलेंगे कि नहीं भाई ये तो वित्तीय वर्ष मार्च तक का हमको समय दे दो। आप बेरोजगारी भत्ता देने की बात करेंगे, घोषणा कर देंगे, बेरोजगारी भत्ता के लिए पैसा अलॉट भी करेंगे और फिर उसको रिफंड कर लेंगे। तो इस तरीके से नहीं चलेगा। युवा जो है आपसे सवाल कर रहा है, आप जिस जिन मुद्दों पे आप आए थे, आपको हेमंत सोरेन को लोगों ने किस लिए पसंद किया?
हम्म।
क्योंकि हेमंत सोरेन विपक्ष के नेता के तौर पे, नेता प्रतिपक्ष के तौर पे जब चुनावी सभा में जा रहे थे तो वो बहुत अच्छी अच्छी बातें कर रहे थे, उम्मीद भरी निगाह से लोग देख रहा था।
उम्मीद भरी निगाह से देख
आप एक कुछ दिनों पहले हजारीबाग वाला जो घटना हुई उनके कार्यक्रम में, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है, खास करके ऐसे समय में कि जो एक कि युवा मुख्यमंत्री से इतनी उम्मीद है लोगों को, खास करके पूरे jharkhand के लोगों को, चाहे वो युवा हो, किसान हो।
सरकार आपके
आप ऋण माफी का मसला देख लीजिए, किसान वाला क्या स्थिति है। एनपीए का एक नया नौटंकी है, एनपीए में जिसका चला गया है खाता उसको एक अलग तरीके से सेट करने की बात कही जा रही है। बहुत सारी चीज़ है जिसको लेकर के लोगों में नाराज़गी बढ़ती जा रही है। हालांकि अब भी उम्मीद है, दो साल उनतीस दिसंबर को होगा, अभी समय है, उसमें भी तेरह बारह पंद्रह दिन बचा हुआ है दो साल पूरे होने में। तो ऐसे में अब भी सरकार के पास समय है, बहुत देर नहीं हुआ है।
अच्छा,
ये जो नाराज़गी है वो दो मिनट में पार्टी जा सकती है, तो इस पे सरकार को फोकस करना होगा।
दूर किया जा सकता है। बिल्कुल पांडे जी, ये तो शीतकालीन सत्र 22 तारीख तक चलेगा, तो कल से विधानसभा के अंदर और बाहर क्या नज़ारा होगा? क्या बीजेपी विधायकों के साथ बैठकर कांग्रेस के विधायक भी सरकार के विरोध में धरना प्रदर्शन करेंगे?
नहीं, कई मुद्दे पर साथ हो सकते हैं।
सदन के अंदर।
जैसे सदन के अंदर पिछले ही इस आप मुद्दे को आप उठा लीजिए, भाषाई मुद्दे पर बीजेपी घेर रही थी सरकार को, कांग्रेस भी कह रही थी कि हमारा भी ये मुद्दा है।
तो क्या इसमें जेएमएम के भी कुछ विधायक आ सकते हैं?
आज जेएमएम के विधायक ने आपसे बातचीत करते हुए लोबिन ने कहा कि जेपीएससी मैं मैं मैं, मैं मानता हूं कि भ्रष्टाचार हो गया या गड़बड़ी हो गई।
बहुत बढ़िया। हम्म हम्म
उसको उन्होंने तो यहाँ तक कह दिया कि अगर यहाँ पे सुनेंगे तो ठीक है, नहीं तो महाधिवेशन जो पार्टी का हो रहा है उसमें भी मैं इस बात को रखूंगा। तो कई एक ऐसे मुद्दे हैं जिस पर विधायकों का स्टैंड अपना अपना क्लियर है।
हम्म
इन होल अभी तक कांग्रेस नाराजगी भी जाहिर कर रही थी और मिलन भी कर रही थी।
हम्म
कांग्रेस के कई एक विधायक वहां जाकर व्यक्तिगत तौर पे सीएम से मुलाकात करते थे, अकेला अकेला जाकर।
हम्म हम्म
इस बार पहली बार कांग्रेस ने एक ऐसा स्टैंड लिया कि हमारे विधायक नहीं जाएंगे और वो सफल हो गए।
हम्म हम्म।
कांग्रेस के कोई विधायक नहीं गए। नहीं तो आप समझिए कि जैसे ही आज नाराजगी आती, फलना विधायक नाराज, कल ये विधायक नाराज, दूसरे दिन सीएम के साथ उनकी तस्वीर छपती थी, या तो वो प्रोजेक्ट बिल्डिंग में मिलते थे या सीएम आवास पे जहां उनको फुर्सत मिलती थी।
अच्छा संजय, एक एक सवाल, जैसा कि इन्होंने कहा कि कांग्रेस ने स्टैंड लिया, तो मेरे मन में ये सवाल आ रहा है कि कांग्रेस के इस स्टैंड से सरकार पर कितना असर पड़ेगा तब जब दो बार मुख्यमंत्री खुद कह चुके हैं कि सरकार गिराने का प्रयास किया गया और एक बार जेल भी जा चुके हैं लोग, तो क्या लगता है कि और जो लोग सरकार गिराने के प्रयास में लगे थे उन्हें बल मिलेगा और सरकार थोड़ी कमजोर होगी?
देखिए, बिल्कुल उन्हें बल मिलेगा जो लोग यह चाहते हैं, जिनका यह मंशा रहा है कि सरकार को हम डैमेज करें, तो उनके लिए तो एक खुशी की बात है ना, वो तो मौके की तलाश में है। लेकिन मुझे नहीं लगता है कि कांग्रेस पार्टी या फिर कांग्रेस के विधायक जो है इस तरीके का कोई डिसीजन लेने जा रहे हैं। ये एक प्रेशर पॉलिटिक्स है और प्रेशर पॉलिटिक्स का ये जो लेवल इतना बढ़ गया, उसके पीछे का भी रीज़न है कि हेमंत सोरेन लोगों को, खास करके विधायकों के सवालों को सुन रहे हैं, लेकिन उस पर काम नहीं हो पा रहा है। और यही वजह है कि अब लोगों को लग रहा है कि भाई कमरा में बोल बोल करके हम थक गए हैं, अब पब्लिक के सामने स्पष्ट मैसेज जाना चाहिए। क्योंकि देखिए सरकार सरकार अगर काम नहीं करेगी इन मुद्दों पे तो सिर्फ हेमंत सोरेन की किरकिरी नहीं होनी है, यहाँ कांग्रेस पार्टी की भी किरकिरी होनी है। खास करके भाषा वाला जो मसला है, ये आपका सत्ताईस प्रतिशत ओबीसी वाला जो मसला है, नौकरी का जो बात है, कांग्रेस के जो नेता हैं राहुल गांधी, वो खुले मंच पर इन सब चीज़ों को लेकर के बोलते रहे।
आरक्षण को लेकर है।
चुनाव के पहले भी वो एश्योर करते रहे कि हमारी जब सरकार आएगी, हेमंत सोरेन जी को जब आप लोग मुख्यमंत्री बनाइएगा तो कांग्रेस का ये एजेंडा है कि भाई सत्ताईस प्रतिशत ओबीसी आरक्षण देंगे। भाषा को लेकर के विवाद तो बिल्कुल, जब कांग्रेस बात करती है पूरे पूरा देश का मिजाज एक है, देश एक है, तो भाषाई आधार पर बंटवारा तो वो किसी तरीके से नहीं चाहेगी, उसमें कांग्रेस का नुकसान होना है। तो इन सब चीज़ों को लेकर के तो कांग्रेस अपना एजेंडा तय करेगी और स्पष्ट करेगी। और यही वजह है कि अब देखिए कि किस तरीके से खुले तौर पे घर की जो लड़ाई हम लोग बोल रहे थे वो बाहर आ चुका है। हम लोग जब ये सवाल उठा रहे थे तो लोग तरह तरह से चूँकि करना भी चाहिए, लोगों को जज करना चाहिए कि भाई The Followup जो खबरें दिखा रहा है उसमें कितना दम है, सही दिखा रहा है गलत दिखा रहा है।
अच्छा,
बिल्कुल जनता को एकदम परखना चाहिए चीज़ों को। लेकिन अब देखिए कि सामने सारी चीज़ें हैं, कांग्रेस खुद जो है बाहर है, मुख्यमंत्री के बुलावे पे कांग्रेस के विधायक नहीं गए हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब तो पब्लिक सोचेगी कि भाई किस तरीके से काम चल रहा है।
हम्म। पांडे जी, क्या लगता है कि नाराजगी का आगे क्या असर दिखेगा?
कोई असर नहीं दिखेगा,
हम्म।
एक पैसे की असर नहीं होगी।
अच्छा,
उसकी वजह समझ लीजिए।
ये मतलब इसीलिए था कि हम लोग साढ़े दस बजे आके लाइव कर सकें।
<laughs> ये था, ये मोटो था, ताकि जो कल तक एक मास कम लोगों में थी, पत्रकारों में चर्चा के विषय थी, इसको थोड़ा मास में लाया जाए।
बस हम्म।
रूठना उसी को और मनाना उसी को।
हम्म।
तुम ऐसे मनाए हो कि फिर रूठ जाने को दिल चाहता है।
वाह वाह।
ठीक है, ठीक उसी प्रकार का है ये कि हम भाई अब रूठे हैं पर मेरी इच्छा है कि तुम ही मनाओ।
हम्म।
तरीका क्या होगा, ऐसा मनाओ कि फिर हमको रूठ जाने का इच्छा है। तो ये बस एक प्रेशर पॉलिटिक्स है। क्यों? क्योंकि कांग्रेस को पता है और उससे ज्यादा जेएमएम को पता है कि Congress minus JMM is equal to zero.
Hmm.
Jharkhand में उनके पास विकल्प नहीं है।
हम्म।
अगर आप उस लेवल तक जाकर सोच रहे हैं या बात कर रहे हैं तो जेएमएम के लिए क्या है?
हम्म।
कहेगा कि हमने अपना जो काम करना था, मुझे जो नैतिक तौर पे अच्छा लग रहा है वो हम कर रहे हैं। कांग्रेस के पास विकल्प क्या होगा?
हम्म।
क्या कांग्रेस इतनी ताकत लगाकर कहेगी कि हम विपक्ष में बैठना पसंद करेंगे?
कभी।
या कांग्रेस के आला कमान इस बात को लेकर राजी होंगे? उनके लिए प्राथमिकता है कि सत्ता से कैसे बीजेपी बाहर रहे और उसके लिए जरूरी है कि हेमंत यहां सत्ता में बने रहे।
अच्छा, एक सवाल, ये अभी जो ये सीन बना है और हम लोग लाइव करने के लिए अभी आए हैं, क्या इसकी वजह एक ये भी है, पिछले दिनों आपने एक खबर लिखा था कि हेमंत मंत्रिमंडल में फेरबदल हो सकता है और कांग्रेस यहाँ से एक पत्र लिखा गया है कांग्रेस के शीर्ष नेता को कि दो मंत्री को बदलिए, क्या उसको लेकर कुछ हो रहा है?
हम्म हम्म उसको तो वो विशेषाधिकार है सीएम का, जब चाहे ड्रॉप कर दे, उसमें किसी ने नहीं रोका।
अच्छा, नहीं।
और हेमंत सोरेन ने तेरह महीने के अपने कार्यकाल में इसको साबित भी कर दिया है कि भले ही महागठबंधन की सरकार हो, चलेगी हमारी, जो पूरे UPA विधायक दल के विधायकों का नेता होगा और सीएम का विशेषाधिकार है।
हम्म। हम्म।
आप देख लीजिए तेरह महीने में उन्होंने किनको किनको ड्रॉप किया था,
हम्म।
ददई दुबे, योगेंद्र साव,
कांग्रेस के सारे नेता थे। तो ये नहीं है, लेकिन पार्टी किसका नाम सुझाएगी वो अलग अलग मुद्दा है।
हम्म।
कई बार होता है कि मीडिया में बातें लीक हो जाने से जो काम आज होना है वो दस दिन बाद होता है, या कई बार नहीं भी होता, टल
नहीं हो भी होता है।
कई बार सिर्फ चर्चा होती है।
जाता है। लेकिन ये चर्चाएं आज भी तेज है और हर की जुबान पर तेज है कि कांग्रेस के दो मंत्री को ड्रॉप, दो नए मंत्रियों को जगह, और हो सकता है कि वो पाँच साल बारहवां मंत्री कौन, बारहवां मंत्री कौन, सवाल नहीं रहेगा पत्रकारों के बीच, उसकी उसका भी ख्याल रखा जा रहा है।
हम्म। हम्म।
तो यही है कुल मिलाकर आप समझ लीजिए, अगर कांग्रेस के कुछ एक विधायकों को अगर सम्मान देने लगे पदाधिकारी, तो ये मामला खत्म हो जाएगा। फिर सरकार अच्छा काम कर रही है, अभी भी कह रहे हैं कांग्रेस के विधायक। कौन कह रहा है कि हम सरकार से नाराज हैं? कह रहे हैं कि और तेजी लाने की जरूरत है, और तेजी
सही।
नहीं नहीं बाबा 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 देखिए क्या है ना कि सरकार की
की परिभाषा नहीं है।
इधर आ हम्म।
जो कार्यप्रणाली है उसमें इसलिए बदलाव की ज़रूरत है क्योंकि जब नेता प्रतिपक्ष हेमंत सोरेन थे तो वो यह खुद बोलते थे मीडिया को कि जो रघुवर दास की सरकार, जो पूर्ववर्ती जो सरकार रही बीजेपी की रघुवर दास के नेतृत्व में, उस सरकार में अधिकारी जो है नेता के साथ मंच पर बैठते हैं, भाषण देते हैं। ये हेमंत सोरेन बोला करते थे। आज देखिए कि क्या हो रहा है, बैनर में फोटो नेता की तरह अधिकारियों की तस्वीर लग रही है।
तो बैनर में फ़ोटो छपा।
अगर मुख्यमंत्री के साथ बैठ करके लोग भाषणबाजी करेंगे, तस्वीरों में नेताओं की तरह फोटो लगेगी अधिकारियों की, तो इन विधायकों की कौन सुनेगा? और ये तो खुले तौर पे सदन के भीतर दीपिका पांडे जो कांग्रेस की विधायक हैं महगामा से, उन्होंने बाकायदा ranchi डीसी को लेकर के सवाल भी किया था।
हम्म फ़ोन नहीं उठा।
उन्होंने बाकायदा सवाल भी उठाया कि वो फोन नहीं उठाते हैं। कई विधायक जो है दीपिका पांडे ही थाने में बैठ गई।
हम्म।
तो बहुत सारा मसला है विधायकों का, तो वहां थानेदार नहीं सुन रहा है, सीओ नहीं सुनता है। लोग ये बोलते हैं कि सीओ और थानेदार को जो है सीधे रिपोर्टिंग करना पड़ रहा है।
हम्म।
अब अगर विपक्ष इस तरीके से, खास करके आपका विपक्ष का आरोप रहे तब तो चलेगा कि भाई विपक्ष में बीजेपी है तो वो सरकार को बदनाम करना चाह रही है। आपके विधायक जो कि आपकी सरकार को जो समर्थन कर रहे हैं, नलिन सोरेन, माफ कीजिएगा नलिन सोरेन बोल रहे हैं, सीता सोरेन, जो कि उनकी परिवार के सदस्य भी हैं, विधायक भी हैं, लगातार सवाल करती हैं।
लोबिन हेम्ब्रम। हम्म।
ठीक है, मान लिया जाए कि सीता सोरेन महत्वाकांक्षी होंगी, उनको लगता होगा कि भाई वो देवर है मेरा छोटा, वो मुख्यमंत्री बना हुआ है, हम क्यों नहीं बने, उनको दरकिनार कर दीजिए।
हम्म।
आप लोबिन हेम्ब्रम को देखिए, वो सवाल खड़ा कर रहे हैं लगातार। हाल के दिनों में साहेबगंज में जो प्रोग्राम हुआ मुख्यमंत्री का, पंकज मिश्रा को लेकर के लगातार सवाल होता है। आप जब एक मुख्यमंत्री के तौर पे, नेता प्रतिपक्ष के तौर पे लगातार आप स्वच्छ छवि की बात करते थे, आज वो शख्स जिस पे कोर्ट ने टिप्पणी किया कि भाई इस पे जो है एफआईआर दर्ज हो, रूपा तिर्की मौत मामले में जो ऑडियो वायरल हुआ, और उस शख्स को जो है आप बगल में बैठा रहे हैं, तो आप ही के विधायक लोग सवाल कर रहे हैं कि भाई हम आगे समकक्ष तो मुख्यमंत्री के सामने बैठा जा रहा है, बैठाया जा रहा है। तो इस तरीके का मैसेज आप क्या देना चाह रहे हैं? हेमंत सोरेन को लोग बहुत उम्मीदों से देख रहा है, अब भी बहुत ज़्यादा निराशा नहीं है। हम लोग जब ग्राउंड रिपोर्ट कर रहे हैं तो लोग यह मान रहा है कि हाँ भाई कोरोना है तो ये, ये सब चल रहा है, लेकिन ये कब तक आप इसको टालेंगे इस तरीके से?
हम्म।
आपके पास तीन लाख रिक्तियां हैं, आप लोगों को नौकरी दीजिए, दस हज़ार बीस हज़ार ही नौकरी दीजिए हर साल। आप पाँच लाख का वायदा किए थे, नहीं हो पा रहा है, कुछ तो आप कीजिए। लोग तो बोल रहा है ना कि भाई आप वैकेंसी निकालिए, हम जब सक्षम होंगे तो ए, हम पास करके आपके पास जाएंगे।
ठीक है।
लेकिन आप जब पकौड़ा छानने के मुद्दे पे सवाल उठाते हैं और आप उसी छात्रों को बोलते हैं कि भाई तुम पकौड़ा तो नहीं छानने बोलते हैं, लेकिन उसको बोलते हैं अंडा बेचो, पकौड़ा मत छानो, क्योंकि एक दूसरी सरकार बोल रही है जो उनके विरोध की सरकार है, और आप उसको यही बोल रहे हैं। तो आपका और उनमें क्या है? वही काम तो वो भी बोल रहा है, अगला भी बोल रहा है। तो आपको इन सब चीज़ों से बचना होगा।
तो बिल्कुल लाइव थोड़ा लंबा हो गया, लेकिन हम चाह रहे थे कि पूरी बात को समेट कर लाएं और हमारे सहयोगी संजय और मनोज जी ने सारी बातें लाई। दरअसल लाइव के शुरुआत में ही हमने बता दिया था कि अभी जो आज से jharkhand vidhansabha का शीतकालीन सत्र शुरू हुआ है, जो 22 दिसंबर तक चलेगा। आज यूपीए गठबंधन की बैठक, यूपीए विधायक दल की बैठक मुख्यमंत्री आवास पर रखी गई थी और उसमें कांग्रेस के कोई भी विधायक शामिल नहीं हुए और इसलिए सवाल खड़ा हुआ कि आखिर अपनी ही सरकार में अपने ही विधायक क्यों नहीं शामिल हुए। और वजह जब निकलकर सामने आई, हालांकि आधिकारिक तौर पर नहीं, अनाधिकारिक तौर पर ही, कि सरकार से कांग्रेस के विधायक नाराज हैं और आधिकारिक तौर पे ही मीडिया में बात करते हुए भी कई कांग्रेस के विधायक यह बोलते रहे हैं कि दो साल गुजर गया, अब कुछ काम होना चाहिए, कोरोना का भी बहाना नहीं चलेगा।
नहीं नहीं, ये संजय, ये ये मान लीजिए सन्नी कि ये आधिकारिक तौर पे बयान है कि हाँ हम नाराज हैं, लेकिन इसकी वजह से गए ये नहीं बोल रहे हैं, हम नाराज हैं।
अच्छा, अच्छा, नाराज है। हम्म
अब जब आप आप हमको बुलाए
हाँ, ये एडमिट कर रहे हैं।
हम्म
और हम आपकी बात नहीं मान करके हम आपके पास नहीं आए, तो जाहिर सी बात है कि मैं आपकी नहीं सुन रहा।
हम्म हम्म
तो अब इसमें ये तो आधिकारिक तौर पे है ना, पब्लिक जो देख रही है, तो इसमें अनाधिकारिक टाइप का कोई मसला नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
स्पष्ट है कि नाराजगी है, नाराजगी किन किन चीज़ों को लेकर के है वो भी स्पष्ट है, भले ही कांग्रेस के विधायक जो है ये कैमरा पे आकर के नहीं बोले।
हम्म तो बिल्कुल रात काफ़ी हो चुका है, अब आराम से अब सो सकते हैं और सुबह का इंतजार कर सकते हैं जब jharkhand vidhansabha का मानसून सत्र एक बार फिर से शुरू होगा। क्योंकि क्या कुछ होगा, क्या इस ठंड में राजनीति गरमाएगी, कहा नहीं जा सकता, क्योंकि jharkhand की राजनीति में कई इतिहास लिखे जा चुके हैं, गढ़े जा चुके हैं। अब आगे क्या होगा, पल पल बहुत समीकरण बदलता है, खास करके jharkhand में 21 साल के jharkhand के इतिहास में बहुत कुछ देखने को मिला। अब इस मामले में क्या होगा जब जेएमएम और कांग्रेस में इतनी नाराज़गी बढ़ गई है, खास करके सरकार के कामकाज को लेकर, पार्टी को बढ़ाने और घटाने को लेकर। अब कल विधानसभा के बाहर और विधानसभा के अंदर की क्या तस्वीर रहती है, हम सुबह अपडेट के साथ आएंगे कि आखिर रात की नाराज़गी सुबह क्या वह उतर गई और खुशी में बदल गई और दोनों विधायक विधानसभा के अंदर गले मिलकर फिर से विपक्ष पर बरसने लगे। शुक्रिया।